हेलो ट्रेडर्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल ट्रेंड लाइन स्टॉक्स और आज के इस वीडियो में मैं लेके आए हूँ आप लोगों के लिए BEL यानि भारत इलेक्रोनिक्स लिमिटेड जी हां बहुती शांदार जबरदस स्टॉक चार दिन में पिछले चार दि की तेजी यहां पर इसने दिखाई है और अगर आज की बात करूँगा 28 में 2020 की तो लगभग लगभग 35% की यहां पर डिलिवरी होती भी दिखाई दी है देखें सारे आकड़े और इसके अगर टेक्निकल स्टैस्टिक्स देखें तो बिलकुल समझ में आता है कि इसके अंदर एक अपवर्ड मुवमेंट ही देखने को मिलेगा और डाउन साइड यहां पर लिमिटेड हमें दिखाई देती है मैंने अभी 18 तारीक को एक वीडियो डाला था BEL के उपर तब ही मैंने इसमें आपको बाई की पोजिशनल ट्रेडिंग करने की इसमें आपको सलाया दी थी और काफी अच्छा यह स्टॉक है जो अभी तक की इसमें सारी निउस निकल के आ रही है देखे कोरोना पैंडमिक के दोरान जिस तरीके से सरकार ने 49% से लेके 74% FDI आटोमेटिक रूट के जरिए निवेश की मनजूरी दी है जितने भी डिफेंस सेक्टर के लिए जितने भी डिफेंस सेक्टर की कंपनीज हैं BEL, BHEL, BEML, HAL सब ने एक तेजी का रुख पकड़ लिया है उसमें से BEL अगर मैं आपको बताओं तो बहुत ही अच्छी कंपनी है छोटे टिकेट साइस के ऊपर और जो इनका वर्किंग प्रोफाइल है नौ फैक्टरीज है इनकी ओल ओवर दी इंडिया में एक नवरतन कं बना सकते हैं इस स्टॉक के अंदर बहुत ही शानदार ये रिटन देने वाली एक कंपनी है और सबसे बड़ी में बात आपको बताना चाहूँगा यहां पर देखिए ये स्टॉक अब से कुछ महीने पहले ही सवा सो रुपे के आसपस ट्रेड होता वा नजर आता था और उ लेकिन उसके बाद में फिर इसने एक डाउन ट्रेंड दिखाया और ये स्टॉक 56 रुपे के आसपस 52 हफतों का इसने लो बनाया था अभी कोरोना पैंडमिक के दोरान लेकिन अब ये वापस से एक ट्रेंड चेंज करके और अपसाइड मुवेंट दिखाने की पूरी-पू मुझे लगता है कि ये वापस से अपने 100 रुपे के लेवल को टच करता हूँ आपको दिखाई देगा चलिए सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ NSE के ओपर दिखेंगे आज इसमें कैसा रहा बिजनस वहा हम लोग ट्राई करेंगे ये जानने की कि basically कैसे लोगों का रुझान है इस स्टॉक की तरफ देखें यहां में लेके हूँ NSE के स्टाट्स दिखाने के लिए आपको BEL स्टॉक के 69.30 रुपे 30 पैसे का LTP रहा है लास्ट टेडिंग प्राईस और आज इसने क्लोज के 69.65 पैसे के ऊपर लगबग 4% की यहां पर हमें आज इसके अंदर भड़ोतरी देखने को मिली है हाई गया था 70 रुपे 40 पैसे पर और लो गया था 66 रुपे 20 पैसे पर Security वाइस डिलिवरी पोजिशन आपको दिखाना चाहूंगा तो देखें 28 मही की Security वाइस डिलिवरी पोजिशन है Quantity Traded 2,34,38,000 से भी जादा शेरों के अंदर डिलिवरी Quantity है जबकि 80,89,154 शेर के अंदर Percentage of Delivery आपको दिखाऊंगा तो लगबग 34% से भी जादा 34% की यहां डिलिवरी उठते भी दिखाई दे रही है जो ये चीज बिलकुल अच्छी तरीके से बता रहा है हमें ये Stats की यहां पर लोगों का रुझान इस Price के ऊपर बहुत जादा बनतावा दिखाई दे रहा है और Market को पूरी उमीद यहां पर नजर आ रही है कि ये Stock यहां से एक Upward Movement दिखा सकता है बहुत जल 52 Week High है इसका 122 रुपे का 4 November 2019 को लगाया था और 56 रुपे का 52 Week Low है जो 24 माज 2020 को इसने अभी दो महीने पहले लगाया था चले आपको इसके Return Profile भी एक बार दिखाने की कोशिश करूँगा एक दिन के अंदर भारत Electronics ने दिये हैं लगभग 4.65% के Positive Returns जबकि Sensex ने दिये 1.83% के Positive Returns पिछले एक हफते की बात करूँगा तो लगभग 10.71% के हाँ पर BEL ने दिये Positive Returns जबकि Sensex ने दिये 4% के आसप के Positive Returns, Year Till Date की मैं बात करूँगा यानि कि 1st January 2020 से लेके और आज तक की मैं बात करूँगा तो minus 30.32% के यहां पर Negative Returns BEL ने दिये जबकि Sensex ने दिये 22% के Negative Returns, एक साल की मैं बात करूँगा तो देखे एक साल के अंदर minus 38% से ज़ादा के Negative Returns भारत Electronics Limited ने दिये जबकि Sensex ने दिये minus 19% के Negative Returns, तीन साल के अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ, तीन साल के अंदर देगे भारत Electronics ने 56% से ज़ादा के Negative Returns दिये जबकि Sensex ने दिये पौने 4% के Positive Returns और 10 साल की लंबी प्रोफाइल अगर आपको यहां दिखाना चाहूँ, तो BEL ने दिये 35% से ज़ादा क Positive Returns जबकि Sensex ने यहां पर आपको दिये हैं लगबग 91% के Positive Returns, तो यह इसकी Returns प्रोफाइल थी, अभी मैं आपको लेके चलता हूँ, चार्ट के उपर और वहां समझने की कोशिश करेंगे, कैसा placed हैं इसके Price Chart के उपर, देखिए, One Day की सैटिंग में मैंने आपे Candlestick Chart यह ल को बताया किस जो इसका Price रहा करता था काफी टाइम पहले, वो था यहां पर लगबग 190 रुपे के आसपास यहां पर ट्रेड हुआ करता था, और यह अगर मैं आपको बताऊं टाइम तो यह 2017 की बात है, 2017 में लगबग 180-190 रुपे के आसपास ट्रेड हुआ करता था, मैंने यहां पर हमें Consolidation का Period भी यहां पर इसका दिखाई दिया था, लेकिन अब जाके जब सरकार ने यह फैसलन लिया है कि Defense Sector की जितनी भी Companies हैं, जो Armed Forces को कोई भी Equipment बना के देती हैं, उनके अंदर 49% जो पहले का existing FDI निवेश था, उसको भढ़ा कर 74% की मंजूरी दे दी है, वो भी Automatic Root के जरीए, तब से इन Stocks के अंदर काफी अच्छी यहां पर तेजी दिखाई दी है हमें, देखें, यहां मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यह Candle है आज की 28 मई 2020 की, और यह अगर आप देखें, तो देखें, आज इसने Closing दी है, लगबग लगबग 70 रुपे तो देखें, 9 दिन, 13 दिन और 21 दिन के Exponential Moving Average के ऊपर ही इसने यहां पर Opening दिखाई थी हमें, और Closing की बात करूँ, तो Closing करते करते, इसने 50 दिन का Exponential Moving Average बिलकूल यहां पर टच कर दिया है, अब मैं आपको देखें, इसकी बात कर रहा था, पिछले 4 Trading Sessions के अगर मैं बा अच्छी देखने वाली है, कि देखें, 50 दिन का Exponential Moving Average ने आज यहां पर तोड़ दिया है, अब इसका अगला टार्गेट जोगा, वोगा 100 देज का Exponential Moving Average, जो कि यहां लगबख 77 रुपे के आसपास, और अभी जिस हिसाप से इसका RSI placed है, RSI की position में आपको दिखाना चा और यहां से हमें एक uptrend ही देखने को मिलेगा, downside यहां पर काफी limited मुझे अब नजर आ रही है, तो मेरा जो इसका अगला target है, वो रहेगा देखें, लगबख 77 रुपे के आसपास, जो मुझे लगता है कि आने वाले 4-5 दिन के अंदर यह उसको cover up कर लेगा, और अगर closing यह हमें दे देता है, 4-5 दिन के अंदर 100 days के exponential movie average के उपर, तो यह कहना गलत नहीं होगा, कि वापस से यह 100 रुपीज के level की तरफ अगरसर हो जाएगा, तो बहुती अच्छी यहां पर एक profile अभी नजर आती भी दिखाई दे रही है, चार्ज के उपर मजबूती यहां पर basically दि सरकार की और जिस हिसाब से FDI निवेश अभी खोला है, इनोंने अपने दरवाजे खोल दिये हैं विदेशियों के लिए कि आप आएं और हमारी facilities को यूज करकर यहां पर manufacturing करें, उससे दोनों ही countries को लाब होगा, हमारी country को भी और निवेशक देश को भी उनको यहां पर बनी के अंदर और मजबूती के साथ तेजी देख सकते हैं इस stock के price में, तो यह वीडियो था मेरा भारत electronics limited के उपर, इस वीडियो में दी गई सारी जानकारी आपको कैसी लगी, प्लीज मुझे comment box में comment करके जरूर बताईएगा, और अगर अच्छी लगी हो तो like और share भी जरूर प्लीज में दोड़ा झाल अच्छी लगी हो तो